भीख चाही ना कर्जा चाही, भोजपुरी के दर्जा चाही। भीख चाही ना कर्जा चाही, भोजपुरी के दर्जा चाही। भीख चाही ना कर्जा चाही, भोजपुरी के दर्जा चाही। भीख चाही ना कर्जा चाही, भोजपुरी के दर्जा चाही। भीख चाही ना कर्जा चाही, भोजपुरी के दर्जा चाही। भीख चाही ना कर्जा चाही।
केहू ना हक हिस्सा काटी,
जागल बा भोजपुरिया माटी।
केहू ना हक हिस्सा काटी,
जागल बा भोजपुरिया माटी।
भीख चाही ना कर्जा चाही,
भोजपुरी के दर्जा चाही।
भीख चाही ना कर्जा चाही।
भोजपुरी के दर्जा चाही।
नमस्कार, मैं प्रभात रंजन मिश्रा, आप देख रहे हैं नेशन लाइव। जीवन में एक चीज बहुत महत्वपूर्ण होती है जिसे हम कहते हैं कंसिस्टेंसी, यानी कि नियमितता। आपको कुछ भी हासिल करना है तो संघर्ष लंबा करना पड़ेगा। भारतीय भोज भोजपुरी जन जागरण अभियान ऐसा ही कुछ कार्य पिछले कुछ वर्षों से कर रही है। वो सोलहवां धरना आज जंतर मंतर पर दे रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आज की तारीख 21 फरवरी है और आज अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस है। जब 22वीं सदी 21वीं सदी की भारत की हम बात करते हैं तो हम चाहते हैं कि हर एक भारतीय को वो हक मिले जो उसकी ज़रूरत है। पिछले कई वर्षों से भोजपुरी को आठवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग लगातार उठती रही है। चुनावों के समय तो ये मांग बहुत ज़्यादा उठ जाती है, लेकिन चुनाव के बाद तमाम नेता मौन पड़ जाते हैं। अपने आप में ये एक बड़ी विडंबना है कि 25 करोड़ लोगों की भाषा जो अब कई अन्य देशों में भी बोली जाती है, उनकी राजभाषा भी बन चुकी है, वो अपने देश में ही अपने अस्तित्व के लिए संकट में है। मेरे साथ भोजपुरी जन जागरण अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष और लगातार भोजपुरी भाषा को मान्यता दिलवाने के लिए अग्रसर भूमिका निभाने वाले संतोष पटेल हैं। संतोष जी, 16 धरने हो चुके हैं, सरकारों के कानों पे कोई जू नहीं रेंगती, चुनावों के समय में लगातार वायदे किए जाते हैं, वो वायदे फिर भुला दिए जाते हैं। आपको क्या लग रहा है, क्यों अनदेखी हो रही है लगातार भोजपुरी भाषा की?
<clears throat> देखिए, भोजपुरी भाषा क्षेत्र के जो प्रतिनिधि हैं वो अपनी भाषा के प्रति बहुत ही बेपरवाह और लापरवाह हैं। भाषा की अनदेखी <clears throat> इसलिए हो रही है कि हम लोग के अंदर राष्ट्रीय भावना इतनी ज़्यादा आ जाती है कि हमें लगता है कि भोजपुरी को अगर आठवीं अनुसूची में स्थान मिल गया तो हिंदी कमज़ोर हो जाएगी। ये एक ऐसा परसेप्शन डेवलप किया गया है जिस परसेप्शन से वही अंग्रेजों वाली सिस्टम है, फूट डालो और राज करो। दरअसल ऐसा कुछ नहीं है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि बिहार की एक महत्वपूर्ण भाषा मैथिली को भी संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया। कहाँ हिंदी कमजोर हो गई? हमारे यहाँ लोग भोजपुरी की राजनीति करते हैं, भोजपुरी की राजनीति करके आते हैं, एमपी बनते हैं, एमएलए बनते हैं। आपके सामने है, गोरखपुर के अभी सांसद हों या दिल्ली से ही सांसद मनोज तिवारी हों या रवि किशन हो, ये दोनों आदमी जो हैं भोजपुरी से ही बने हुए व्यक्ति हैं। वो संस्कृति के माध्यम से, सिनेमा के माध्यम से जैसे भी आए, लेकिन उसके जो मूल में है वो भोजपुरी है। लेकिन आज देखिए कि मनोज जी ने एक बार भी सही से प्रश्न नहीं किया। आप बिहार bjp के अध्यक्ष संजय जायसवाल जी हैं, एक बार प्रश्न किया, उसके बाद कभी नहीं किया। राजीव प्रताप रूडी है, नाम तो इतने बड़े बड़े हैं, लेकिन वही है, नाम बड़े और दर्शन छोटे।
इनकी जो एक नियत है उसके ऊपर लगातार सवाल उठ सकते हैं, क्योंकि एक चीज स्पष्ट है कि जब देश उन पेड़ों का संरक्षण करना चाहती है जो विलुप्त हो रही है, उन जानवरों का संरक्षण करना चाहती है जो विलुप्त होने के कगार पर है, तो अब देश के अंदर बहुत सारी ऐसी भाषाएं हैं जो विलुप्त होने के कगार पर हैं, और इसकी मुख्य वजह यही रही कि समय रहते उस भाषा को संरक्षित नहीं किया गया। आज मैं ये कह सकता हूं कि भोजपुरी भाषी लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है, लेकिन नियमित तौर पे उसको बोलचाल में लाने वाले कितने लोग हैं? और आपको क्या लगता है कि अगर ये दर्जा नहीं दिया जाएगा तो ये विलुप्त होने वाली कगार पर नहीं आ जाएगी?
नहीं, देखिए, मेरा मानना है कि देखिए अभी रिसेंटली 2020 में अप्रैल में अंडमान की एक भाषा थी सारे, इसके पहले वो भाषा विलुप्त हो गई, सारे भाषा भी विलुप्त हो गई, क्योंकि उसकी अंतिम बोलने वाली लीचों की का जो है देहांत हो गया। तो जब तक अंतिम बोलने वाला नहीं मरेगा, भाषा विलुप्त नहीं हो सकती है। भोजपुरी, जैसा कि आपको भी पता है कि भोजपुरी में 25 करोड़ भोजपुरी भाषा भाषी हैं। आप भोजपुरी एक लोकल नहीं है, वोकल लैंग्वेज नहीं है, ग्लोबल लैंग्वेज है। भोजपुरी का जो सिग्निफिकेंस है वो पूरी दुनिया में है। भारत सरकार के ही अगर हम जवाब को देखें जो राजीव प्रताप रूडी जी को दिया था गृह राज्य मंत्री ने एक अनस्टार्ड प्रश्न के दौरान, तो 30 देशों में इसकी उपस्थिति उन्होंने ऑन रिकॉर्ड है, ये गृह मंत्रालय से दिया गया, जो आप ले सकते हैं, मेरे पास है। नेपाल में ये दूसरी बड़ी भाषा है, नेपाली, मैथिली और भोजपुरी तीन बड़ी भाषाएं नेपाल की, उन्हें मान्यता प्राप्त है। मॉरिशस में भोजपुरी लैंग्वेज स्पीकिंग यूनियन है, फिजी में भी है, भारत में भी अभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में देखें तो बीएचयू में भोजपुरी भाषा केंद्र है, या आपको जो है इग्नू में भी है, या बिहार के तीन चार विश्वविद्यालय, जैसे बिहार विश्वविद्यालय हुआ, आरा में विश्वविद्यालय है, या <clears throat> Kunwar Singh विश्वविद्यालय है, नालंदा विश्वविद्यालय में भी डिप्लोमा चल रहा है, एमए भी चल रहा था, लेकिन कुछ किन्हीं कारणों से वहाँ उसको रोका गया है। बिहार सरकार ने अभी माननीय नीतीश कुमार जी ने भोजपुरी के दो प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर की बहाली भी की है। तो विकास का जो गति है वो थोड़ा स्लो है। अभी जैसे झारखंड में देखिए, भोजपुरी ऐसी भाषा है ना जिसका विस्तार बहुत तेजी से हो रहा है। इसकी विस्तारवादी नीति को आप समझना है तो अभी रिसेंटली झारखंड में देखिए, झारखंड में भोजपुरी के खिलाफ एक पूरा मूवमेंट खड़ा हुआ और उस मूवमेंट से था कि भोजपुरी मगही को वापस करो। क्यों? <clears throat> उनको लगता है कि भोजपुरी की सिनेमा इतनी मशहूर हो गई है, मजबूत हो गई है कि हमारे भाषाओं को ऊपर संकट आ जाएगा। मेरे लिए तो सारी भाषाएं बराबर हैं, सारी भाषाएं माँ की तरह होती है और सारी भाषा महत्वपूर्ण है। लेकिन जरूरी ये है कि एक भाषा का विरोध करके आप दूसरी भाषा नहीं बचा सकते। आप अपनी भाषा को बचाइए, दूसरी भाषा का भी सस्ता होने दीजिए, उसका भी संवर्धन होने दीजिए। तो नीतीश कुमार जी ने भी इसका विरोध किया है कि जो झारखंड में अभी रोल बैक हुआ है धनबाद और बोकारो में भोजपुरी भाषा में जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होंगे, केवल अब <clears throat> जो है वहाँ पलामू और गढ़वा में भोजपुरी को दिया है। मेरे कहने का मतलब है कि भोजपुरी केवल किसी के विरोध कर देने से भोजपुरी ख़त्म नहीं हो जाएगी। भोजपुरी दिल्ली में अगर हम लोग हैं तभी मैथिली भोजपुरी अकादमी बनी है, भोपाल में हमारी उपस्थिति है तभी भोपाल में भोजपुरी अकादमी बनी है, बिहार में भी बनी है। और रिसेंटली यूपी सरकार ने कबीर भोजपुरी अकादमी की घोषणा की है, bjp ने अपने <clears throat> घोषणा पत्र में। जबकि वो एक और बात है कि ये पहले ऑलरेडी अखिलेश सरकार ने इसको पास कर दिया था, किन्हीं कारणों से, या राजनीतिक कारण हो या कोई प्रशासनिक कारण हो, उन्होंने नहीं बनाया। तो भोजपुरी भाषा का जो विकास है वो बहुत तीव्र गति से हो रहा है और जिस देशों में पीछे उसको किया गया था वो देश उसको फिर से रिवैम्प करके उसको रीस्टेट कर रहे हैं, उस पर मेहनत कर रहे हैं।
संतोष जी, एक बड़ा सवाल उठता है जब हम तमाम लोगों से बात करते हैं कि क्यों नहीं दिया जा रहा है इसको मान्यता, तो वो एक तथ्य उठाते हैं कि इसकी अपनी एक लिपि नहीं है और इसी वजह से कहते हैं कि इसको मान्यता नहीं मिल रही। इस पे आपका क्या टेक है?
नहीं नहीं, ये देखो, ये तो बहुत ही गलत परसेप्शन है। लिपि नहीं है तो इस पे है। अब एक देवनागरी लिपि से तो कई सारी मराठी भी है, गुजराती भी है, नेपाली भी है, हिंदी भी है। तो फिर मेरे ये भोजपुरी की अपनी लिपि है, कैथी लिपि है। भोजपुरी की अपनी कैथी लिपि है, सैकड़ों व्याकरण है, सैकड़ों। आप देखिए, मेन चीज है खुद ही को आपको अगर देखना है, शौके दीदार हो तो नजर पैदा कर। अगर आपको देखना है तो आइए ना, मैं दिखाता हूँ क्या देखना चाहते हैं।
मतलब ये परसेप्शन बिल्कुल झूठा है।
लिपि ये ऐसा ही परसेप्शन है कि देखो, किसी चीज को अगर डाउन साइज करना है तो उसके खिलाफ एक झूठा प्रोपगंडा खड़ा कर दो, ये आपको पता ही है। और सौ बार झूठ बोलोगे आजकल, जितनी ज, आज के जिस युग में हम लोग जी रहे हैं वो पोस्ट ट्रूथ एरा है। इसमें झूठ को जितनी मजबूती से बोलोगे उतना ही वो सच की तरह दिखाई देगा।
आपसे एक अंतिम सवाल और लूंगा मैं। तमाम अकादमीज हैं, तमाम ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन अकादमी में अच्छे अच्छे लोगों को भी सरकार कहती है कि हमने बिठाया हुआ है, तब वो अकादमी क्यों नहीं इस रिपोर्ट को सरकारों तक पहुंचा पाती, क्यों नहीं उनको ऊपर प्रेशर बना पाती? आपको लगता है कि इन अकादमी के अंदर जो सिलेक्शन वगैरह भी होता है उसका भी पैरामीटर गलत है, जिसकी वजह से भोजपुरी को अपनी मान्यता मिलने में देरी हो रही है? उनको दोषी मानते हैं आप?
अब एक बात मैं आपको बताता हूँ, अकादमी तो बना दी गई, अब अकादमी बिहार की अकादमी जो है बनी हुई है, जिस मेहनत से कर्पूरी ठाकुर जी ने बनाया था, आज वह अकादमी मृत प्राय है। अकादमी क्या होती है ना कि वो पॉलिटिकल टूल बन जाते हैं। मैथिली भोजपुरी अकादमी में अब अकादमी के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं संजीव झा साहब हैं, अब उनको भाषा से क्या लेना देना है आप बताइए? कोई भाषाविद है, कोई साहित्यकार है, या भाषा पे उसके प्रोडेक्टिव पे कोई उनका कोई रिसर्च है? तो जब ऐसे लोग बैठेंगे तो उनको संजीदा कैसे होंगे, संवेदना क्या आएगी? उसी तरह चंद्रभूषण राय थे बिहार अकादमी में, अब उनको भाषा से क्या लेना था, वही पहुंच गए मॉरिशस कोट पहन के आ, कुर्ता पहन के, उनको भाषा से कोई लेना देना नहीं है, उनको राजनीति चमकानी है। अब भोपाल अकादमी की भी यही हालत है, साहित्य अकादमी के अंदर भी जो लोग बैठे हुए हैं, विश्वनाथ त्रिपाठी जी थे, खुद कुशीनगर के थे, उन्होंने भोजपुरी के लिए क्या किया? उन लोगों के अंदर एक परसेप्शन है कि भोजपुरी बढ़ जाएगी तो हिंदी का नुकसान हो जाएगा।
यहाँ पे और भी लोग हैं जिनसे मैं एक एक करके आपकी बातचीत करवाऊंगा। तमाम लोग पिछले कई सालों से जो है वो यहाँ पे आ रहे हैं। रामेश्वर जी, काफ़ी काफ़ी सालों से जो है ये Protest लगातार चल रहा है, इसका कोई हल नहीं निकल रहा, क्या कहाँ कमी लग जा रही है?
हमें तो लग रहा है कि इसमें जितने भी भोजपुरी के नाम पर के, चाहे वो राजनेता हो, चाहे वो नाट्य क्षेत्र में हो, चाहे किसी भी क्षेत्र में हो, भोजपुरी सिनेमा में हो, सब लोग एक साथ नहीं दे रहे हैं, एकजुट नहीं हो पा रहे हैं। दूसरी ओर हम देखते हैं कि हम लोग जो इतने लोग भोजपुरी बोलने वाले लोग हैं, हम लोग भी इकट्ठा एक नहीं हो पा रहे हैं। जिस तरीके से इकट्ठा होकर मजबूती से लड़ना चाहिए इस चीज़ों के लिए, उस तरह से सबको इकट्ठा नहीं हो पा रहा। एक मूल कारण हमको ये भी लगता है।
कई बार लोगों का ये कहना होता है कि हम इस चीज़ के लिए क्यों ध्यान दें, क्या हमारे जीवन के अंदर इससे बदलाव आ जाएगा? आपको क्या लगता है क्या बदलाव आएगा इससे?
बिल्कुल बदलाव आएगा। भोजपुरी नहीं होने के कारण अभी हम जो दिल्ली में रह रहे हैं वर्तमान में, यहाँ पे कई क्षेत्र है, एजुकेशन क्षेत्र में कई जगह है जहाँ भोजपुरी शुरू होने वाला था, लेकिन आठवीं अनुसूची में नहीं शामिल होने के कारण विद्यालय में पढ़ाई लिखाई नहीं हो रहा है। तो धीरे धीरे क्या हुआ कि हम लोग भोजपुरी तो बोल रहे हैं, लेकिन हमारी जो पीढ़ी आएगी, अगली पीढ़ी, उसमें धीरे धीरे ये मृत प्राय हो जाएगा।
आपका नाम?
मेरा नाम मनोज कुमार सिंह है।
कितने वर्षों से इस प्रदर्शन के साथी हैं आप?
अब कितने वर्ष कितने वर्षों से हो?
ये 2010 से हम लोगों ने इसकी शुरुआत की है और ये शुरुआत जब से हुई है उसके फाउंडेशन स्टोन से लेकर के इसको दिलाने तक मैं यहीं पे रहूँगा। इसकी शुरुआत हम चार लोग मिलकर के किए थे किए थे। पहला धरना भी जो है ना कि चार ही लोग स्टार्ट किए थे और ये तब तक चलते रहेगा जब तक से इसको मान्यता नहीं मिल जाएगी। अभी हम आपकी एक बात सुन रहे थे, आपने कहा कि एकेडमी बन गई और एकेडमी जो है ना कि कुछ नहीं करती है, एकेडमी रिपोर्ट नहीं दे रही है। तो हम आपको ये बताना चाहेंगे कि हर चीज़ का ज्यूरिडिक्शन होता है, न्याय क्षेत्र होता है, ठीक ना। किसी चीज़ को जो बनाया जाता है, ठीक है, उसका एक अपना न्याय क्षेत्र होता है। एकेडमी का न्याय क्षेत्र ये है कि एकेडमी उस भाषा को, ठीक ना, प्रमोट करेगी। उससे कभी ये नहीं पूछा गया कि आप इस भाषा को जो है ना कि मान्यता दिलाना है या नहीं दिलाना, ये उसके अधिकार क्षेत्र में आता ही नहीं है। अगर वो इस अधिकार क्षेत्र को अगर क्रॉस करेगा तो उस मान उसके ऊपर कार्रवाई हो जाएगी। तो हमारी वो अधिकार क्षेत्र हमारे पास आता है। हम जो बैठे हुए हैं, आप बैठे हुए हैं, ये बैठे हुए हैं, ये जितने भी लोग हैं ना, ये अधिकार क्षेत्र आपका है, ये आपके अधिकार क्षेत्र में है। आप डिमांड करिएगा कि हमारी भाषा को आप जो है ना कि कॉन्स्टिट्यूशन में, कॉन्स्टिट्यूशन जो है, संविधान कोई एक छोटी सी चीज़ नहीं है, ये पूरे कंट्री का जो है ना एक जो है कि वो खाका है, ठीक ना, जिसका रिपब्लिक, जिसके ऊपर रिपब्लिक आपका टिका हुआ है। तो उसके अंदर अगर कोई भी जो है ना कि संशोधन लाना है, उसमें अमेंडमेंट लाना है, तो वो कोई जो है ना डिपार्टमेंट नहीं कर सकती है।
सही बात है। तो संजीव झा जो कि विधायक हैं और वो वहाँ बैठे हुए हैं, तो वो उतने ताकतवर नहीं हैं कि अपने माननीय मुख्यमंत्री से इस बात की चर्चा कर सकें। और माननीय मुख्यमंत्री के जुरिस्डिक्शन में ऐसा कुछ भी नहीं आता कि वो एक पत्र केंद्रीय गृह मंत्रालय को लिख सके या फिर प्रधानमंत्री को लिख सके। बिल्कुल आपकी बात जो है, मैं आपकी बात से कतई सहमत हूँ। जी जी।
आम आदमी पार्टी का, खैर आपने नहीं मेरा पेज देखा होगा, आम आदमी पार्टी ने पिछले चुनाव में अपने घोषणा पत्र में ये लिखा था कि जब हम सरकार में आएंगे तो विधानसभा से कैबिनेट से पास करके गृह मंत्रालय को भेजेंगे। पूरे अलादा पूरे भारत में एक ही स्टेट है जिसने <clears throat> भोजपुरी भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए अपने कैबिनेट से पास करके भारत सरकार के गृह मंत्रालय को जो प्रस्ताव भेजा है वो है बिहार। नीतीश कुमार ने 2007 में भेजा था, 2014 में भेजा था, और दोबारा भी उन्होंने रिमाइंडर भी भेजा और गृह, वहाँ के गृह सचिव ने भी भेजा। तो वही एक स्टेट है, अभी तक मुख्यमंत्री केजरीवाल जी ने इसमें कोई ना पत्र लिखा है ना कैबिनेट, उनके जो नहीं नहीं जुडिक्शन में है, नहीं नहीं उन, वो जो उनके जुडिक्शन में है।
जुरिस्डिक्शन में ही नहीं आता होगा उनके। नहीं, आप ही के साथ ही कह रहे हैं कि नहीं आ रहा।
अगर जुडिक्शन में नहीं, एक मिनट एक मिनट, अगर जुडिक्शन में नहीं होता, नहीं नहीं वो उनका कहने का जो अर्थ है वो कहे कि अकादमी नहीं कराती है, लेकिन सरकार जो बैठी है उसने अपने घोषणा पत्र में, आप मेरा आ, मोबाइल
हाँ बिल्कुल है, हमारे हमको पता है, इसलिए हम कह रहे हैं।
तो उन्हें घोषणा पत्र में सरकार ने कहा था कि कैबिनेट में करा के भेजेंगे, लेकिन आज तक तो नहीं। हमने लेटर भी लिखा है क्या जी, हमारा जन जागरण अभियान एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच भेजा है कि भाई आप कैबिनेट में बोले थे, इतना भी झूठ मत बोलिए कि ये करवा के भेजे। आपको जान के हैरानी होगी, they have not border to reply our letter, एक चिट्ठी का जवाब तक नहीं दिया।
2024 में आएगा रिप्लाई, 25 में चुनाव होने वाले होंगे।
वो तो आपका अपना परसेप्शन है या आपका प्रेजुडिस है, वो आप अपने समझिए। हमारा मांग जो है वो ये मांग है कि भैया हम, आपने कहा था कि हम लागू करेंगे, यहाँ तक कि जब मैथिली भाषा को स्कूल की व्यवस्था में भी लागू किया तब भी हमने लेटर दिया उनके मुख्यमंत्री आवास पे जाके, ये हमारे महासचिव गए थे, दे के आए थे और उसका जवाब नहीं आया, रिमाइंडर दिया, दूसरा रिमाइंडर दिया, तीसरा रिमाइंडर दिया। तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछने वाले जोगी जी थे। जोगी जी, जोगी जी ने भी जब पहुँचे तो ना तो मैथिली अकादमी, भोजपुरी अकादमी बनाई, ना अपने कैबिनेट से पास करके भेजा। पाँच साल उनका निकल गया। ये गाय आ बैल आ भैंस गए गोबर में चल रहा है, लेकिन भोजपुरी के लिए उन्होंने कैबिनेट को अपने कैबिनेट से पास, जो कि फुल मेजोरिटी में है, तो एक ही स्टेट है जिसने किया। और आपको और मजेदार बता दूं, बिहार में ही सबसे ज्यादा भोजपुरी का रिटर्न है, ये मैं आपको बता देता हूँ। जो सेंसस हुआ था, पाँच करोड़ में तीन करोड़ से ऊपर बिहारी लोगों ने अपना बताया, जबकि हमारा नौवे डिस्ट्रिक्ट है और बारह डिस्ट्रिक्ट तेरह डिस्ट्रिक्ट है आपको उत्तर प्रदेश का। तो उत्तर प्रदेश में भोजपुरी के लिए जो संजीदगी होनी चाहिए या सरकार में, वो नहीं है।
अभिषेक जी, आप लगातार इस मूवमेंट से जुड़े हुए हैं और पत्राचार वगैरह के माध्यम से भी तमाम सरकारों से प्रश्न वगैरह करते रहते हैं। क्या वजह है कि भाषा को लेकर लोग इतना संजीदा नहीं है?
हमनी अ, हे भाई, भोजपुरी में बोल सकीले। हमनी भोजपुरिया जौन है ना, वो दूसरा के अवश- अ- अवशोषित करे में बड़ी आगे रहिले सा। हमने के बली मिलन ब, बहुत मिलनसार रहिले सा, जहाँ जाइले सा ओ जग के हो जाइले सा। इहे कारण बा कि भोजपुरी अ, जब दिल्ली में हमनी के बानी सा, हमनी के हिंदी बोले में भी दिक्कत नहीं है, हरियाणवी बोले में भी दिक्कत नहीं है, पंजाबी भी बोल ले सब पंजाबी लोग के साथ है। मतलब जौना देश में जौना प्रदेश में हमनी के जाइले सा ओ जग के हो जाइले सा। हमनी के बंधाइल नहीं खी कि हमनी के जहाँ जाए सब भोजपुरिये बोलब सा। ई कारण बा कि रौरा लागत होई या दुनिया के लागत होई कि भोजपुरी के प्रति भोजपुरिया जौन बारे उ सजग नहीं खे, लेकिन जैसे वो अपना गाँवे जाले वो अपना सिवान में पार करी है तो वो भोजपुरी में बोले लागेला। ई एगो हमनी के भोजपुरियन के खासियत बा। लेकिन देश के अन्य आबादी के लगे चल जाई, उ चाहे दक्षिण में चल जाई चाहे अ, पश्चिम में चल जाई, मराठी गुजराती पंजाबी, अभी पंजाब हमनी गए रहनी है सब, मतलब ओकरा पंजाबी के सिवा कुछ नहीं आवत।
दक्षिण के जितना भी भाषा बा, तमिल, मलयालम, कन्नड़ जौन भी देख ली, ओकरा कन्नड़, मलयालम, तमिल के अलावा कुछ नहीं आवत। लेकिन हमनी भोजपुरिया में ई एगो खास गुण बा कि हमनी जहाँ जाइले सो जग के भाषा के, हाँ, मल्टीपल लैंग्वेज तुरंत ओकरा के ऑब्जर्व करी ले स। ई हमनी में एगो खासियत बा। जौना रूरा जौन प्रश्न रूरा पूछनी है ओकर जवाब ई।
आप एक बात बताइए कि लगातार सोलहवां प्रदर्शन है ये, सोलह प्रदर्शनों से तो अब तक कोई हल नहीं निकला, लड़ाई लंबी है ये, कितने और प्रदर्शन करेंगे लगातार?
अ, जब तक हमनी के अ, मातृभाषा के जौन बा सम्मान ना मिली, संवैधानिक दर्जा ना मिली, ई धरना सोलह का मतलब सोलह सौ करे के पड़े या लाख करे के पड़े, ई लगातार जारी रही जब तक ले हमनी के सम्मान ना मिली।
सरकारों की तरफ से कुछ बातचीत वगैरह हुई है समय समय पे या अभी तक तो नहीं हुई?
लगातार पत्राचार के माध्यम से बातचीत हो रहल बा।
उधर से भी जवाब आ रहा है?
हाँ, उधर से जवाब आ रहल बा। अभी ओकरा के ठंडा बस्ता में डाल के खाली काम चलावल जा रहल बा।
हम जी आश्वासन दिया जा रहा है, क्या आश्वासन दिया जा रहा है?
आश्वासन यही दिया जा रहा है कि मतलब अगले सत्र में मतलब विधेयक आएगी, लेकिन बस उसको ठंडा बस्ते में डाल करके रखा गया है। और जै जैसा कि अब संतोष भैया ने भी बताया कि झारखंड में भाषाई विवाद जो चल रहा है, तो कहीं ना कहीं ये केंद्र सरकार की मंशा को ही ये करता है कि अगर ये आठवीं अनुसूची में शामिल करा देते या हो जाती भोजपुरी तो राज्य स्तर पर आ, किसी तरह का भाषा विवाद नहीं रहता। और झारखंड में जो भाषा विवाद चल रहा है उसमें दम नहीं है। आ, सारे भोजपुरी मगही अंगिका भाषा भाषी एकजुट हो रहे हैं और आंदोलनरत हैं। और इस भोजपुरी जन जागरण अभियान के माध्यम से सरकार तक यही कहना चाह रहा हूँ कि भोजपुरी को जल्दी से जल्दी आठवीं अनुसूची में शामिल किया जाए, ताकि राज्य स्तर पर भी किसी तरह का, जैसे अब देख लीजिए जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा में भोजपुरी की पढ़ाई बंद कर दी गई, नालंदा विश्वविद्यालय में जो भोजपुरी की चल रही थी पढ़ाई उसको भी बंद कर दिया गया। तो कहीं ना कहीं मतलब केंद्र सरकार इस पर संज्ञान ले और जल्द से जल्द भोजपुरी को आठवीं अनुसूची में शामिल करे, ताकि राज्य स्तर पर भी भोजपुरी को वही उचित सम्मान मिल सके।
हमारे साथ कुछ और लोग हैं जिनसे हम एक एक करके बातचीत करेंगे। आशीष जी और ज- हाँ जी, आइए भैया, आगे आइए। हम्म लगातार कई वर्षों से जो है ये प्रदर्शन चल रहा है, लेकिन अभी तक इसका कोई एक फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं आया है। क्या लग रहा है कि कहाँ पे दिक्कत हो जा रही है?
देखिए, ये है कि जब तक हम यूनाइट नहीं होंगे, अब देखिए मुझे बड़ा दुख की का बात है कि जो भोजपुरी है, मगही है, हिंदी है, मैथिली है, हम लोग एक लिमिट में बंध जा रहे हैं। और जब तक इस बैरियर को हम नहीं तोड़ेंगे, अगर मैं मगही बोलता हूं और भोजपुरी के भाई बहन हमारे अपने अधिकार के लिए लड़ रहे हैं तो मुझे खड़ा होना पड़ेगा। और जब तक जितने भी बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड और बंगाल की भाषाएं हैं, हम लोग एकजुट नहीं होंगे तो ये मुश्किलें आती है। और हम लोग को जब ज़रूरत पड़ता है दिल्ली में तो हमें तो यूज कर लेता है सब लोग, लेकिन जब ज़रूरत पड़ता है तो यूज करने के बाद वो काम नहीं करता है। जैसा कि अभी संतोष जी ने बताया केजरीवाल सरकार के बारे में, अभी आप देख रहे होंगे झारखंड सरकार ने जो किया सौताला सौतेला व्यवहार। आप मुझे ये बताइए कि जो धनबाद है, धनबाद में पटना, बारा, बक्सर, सासाराम, छपरा, सिवान के कितने लोग हैं? मेरा अपना घर धनबाद में है। मैं जानता हूं कि 50% से ज़्यादा आबादी झारखंड की बिहार, पूर्वांचल के लोग के रहने वाले हैं, लेकिन फिर भी वहां की भाषा को हटा दिया गया है। तो जो वो 50% जो वहां के हम लोग धनबाद में जी को उपार्जन करते हैं, 40 साल 50 साल से रह रहे हैं, तो क्या वो अपनी भाषा को छोड़ दें? हम तो ये नहीं कर रहे हैं कि आप पटना आए या दिल्ली आए, कहीं आए तो अपनी भाषा को छोड़ दीजिए। आरा बक्सर आए तो अगर किसी बंगाली लोग आ गए या कोई मराठी लोग आ गए तो उनको तो भाषा हम छोड़ने नहीं कर रहे हैं या उनकी मान्यता हम नहीं हटा रहे हैं। तो ये झारखंड में जो शिबू सोरेन और उनके सुपुत्र की सरकार है, वो जो दोगलेपन कर रहे हैं, जो कांग्रेस, आरजेडी और जितनी भी झारखंड की सरकार है, वोट तो ली हमारे सारे भाषाओं को एक करके, तो ये डिवाइड क्यों कर रहा है?
कई बार आपको कई आंदोलनों को विभिन्न तरीकों से देखना चाहिए। अगर आंदोलन बेहद शांतिप्रिय ढंग से हो रहे हैं और बड़े प्यार से अपनी बातों को रखी जा रहा है तो उसको ज़्यादा सीरियसली लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो डिमांड्स हैं वो बेहद ज़रूरी हो सकते हैं और शायद जो लोग अपनी बात कह रहे हैं वो बेहद शालीन तरीके से कहना चाहते हैं। भाषा माँ होती है, उसको दर्जा दिलाने का अधिकार हर एक व्यक्ति को होता है। तमाम सरकारों को चाहिए कि वो उस पर संज्ञान ले। कैमरे के पीछे है रोहित, मेरा नाम है प्रभात, आप देख रहे हैं नेशन।